Hello friends, welcome back to my channel. आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी वीडियो में मैंने शेयर किया है रंजू जायसवाल, जो कि Sachin Manisha की माँ है। अभी वो लोग गए हुए हैं अपनी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने। तो इन सास बहू का आप देख सकते हो कि कितना प्यार झलक रहा है, ये वीडियो बना रहे हैं। जब वो लोग घर में रहते हैं तो इनके मुंह पे बारह ही बजे रहता है, इनकी माँ के मुंह पे। इन दोनों तोता मैना को भी देख लो, इन ये लड़का इतना नेगेटिव पर्सन है कि पूरे घर का माहौल इसने ख़राब कर रखा है। ये लड़का नहीं, ये पता नहीं क्या है। अभी वो दोनों घर पे नहीं हैं, उनके एनिवर्सरी के लिए इन्होंने कोई प्लान नहीं किया था, जबकि प्रिंस के शादी के बाद उनकी पहली एनिवर्सरी थी। प्लस वो घर पे आए हुए थे क्योंकि पिछले बार उन्होंने अम्बाला में ही अपनी एनिवर्सरी सेलिब्रेट की थी, जो उनके घर का पूजा था। उस समय भी इन्होंने इन लोगों ने बहुत बदमाशी की थी। इन लोग इतने नेगेटिव लोग हैं, उन लोगों के आते ही या फिर उनके घर जाते ही, मतलब उनके आस-पास आते ही इन लोग इतने नेगेटिव वाइब देने लगते हैं। इनके मुंह पे हमेशा बारह बजे रहते हैं। वे जब घर पे रहेंगे सचिन और मनीषा, इनकी माँ को कोई लेना देना नहीं होगा, हमेशा कुछ ना कुछ बोलते रहेंगी बहुओं को, ये नहीं करती है, वो नहीं करती है। और जब से प्रिंस की शादी हुई है तब तो वो आंटी जी के मुंह पे सिर्फ रंजना ही रहती है। रंजना ही मेरी असली बहू है, रंजना ऐसे रहती है, रंजना बहुत अच्छा खाना बनाती है, सिर्फ रंजना। मतलब मनीषा ने आज तक कुछ किया ही नहीं है इस घर में शादी के बाद। ये इतनी नेगेटिव वुमेन है। मैं नेगेटिव वीडियो नहीं बनाती, लेकिन इस फैमिली के लिए मुझे बनाना पड़ रहा है क्योंकि मैंने इनके व्लॉग बहुत दिन से फॉलो किए हैं। जब प्रिंस की शादी होने वाली थी तब इस आंटी जी का मैंने वो मतलब वो चेहरा देखा था, ये कितने तैस में रहती थी। इन्होंने Sachin Manisha को एक बारी भी नहीं पूछा किसी भी चीज़ के लिए, किसी भी रस्म में। उस समय भी इनके घर में बहुत ही ड्रामा हुआ था, फिर भी ये नहीं सुधरी। अब बहू के आने के बाद भी इनका वही सब चल रहा है। अभी देखो वो लोग नहीं थे तो ये सारा प्यार रोमांस इन लोग का चल रहा था, आप देख सकते हो ऊपर। अब वे लोग आज आ गए हैं तो आप अब आप देखना उनके व्लॉग में कि ये लोग अब क्या करते हैं, एकदम साइड हो जाएंगे। जबकि ये आंटी जी को तो अब साफ-साफ कहा जाता है, कमेंट में कितने लोग कहते हैं कि आंटी जी आपके भजन कीर्तन का टाइम हो गया, आप क्या व्लॉगिंग पकड़ के कर रहे हो। ऊपर से पूरे फैमिली में चार लोग हैं, चार लोग अपना अपना यूट्यूब चैनल खोल लेंगे, उसी में इनका फैमिली ड्रामा होते रहता है। तो आंटी जी आप अपने बेटों को करने दो, आप क्यों बीच में घुसते हो? आप अपना भजन कीर्तन पूजा पाठ ये सब करने का आपका उम्र आ गया है। आप भले कितने सज धज के रहो, लेकिन उससे आपकी उम्र कम नहीं हो जाती है। जहाँ तक मेरा सोचना, मैं पर्सनली ये सुझाव देना चाहूँगी, मुझे इनका फैमिली ड्रामा बिल्कुल नहीं पसंद पड़ता है, जो कि ये यूट्यूब पे आके मतलब बस पैसों के लिए आप अपने घर की सारी बातें, ये मेरा कंटेंट है, वो मेरा कंटेंट है। खैर वो सब छोड़ो, मैंने कुछ कमेंट आपके साथ शेयर किए हैं कि लोग इनको क्या नहीं कहते हैं, ये प्रिंस और इसकी मम्मी को, लेकिन फिर भी ये दोनों हैं कि सुधरने का नाम तक नहीं लेते, कंटिन्यू वही चीज़ करते हैं जो हमेशा से करते आ रहे हैं। हमेशा सचिन और मनीषा को तंग करेंगे, उनके खिलाफ वीडियो बनाएंगे, हमेशा उनके पीठ पीछे ही वीडियो बनाएंगे। और जब वो घर में रहते हैं तो इनकी मतलब कुछ नहीं, इनको कुछ नहीं करना होता है, एकदम मतलब नीरस जीवन जी रहे हैं, इनके लाइफ में कोई रंग ही नहीं होता है। आप कमेंट को पढ़ो और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और ऐसे ही वीडियोस के लिए प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करना। Thank you.